इंदौर से राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में जाने का मन बना रहे हैं, अगर आप प्लान कर रहे हैं तो इस ट्रेन की मदद से आप अयोध्या पहुंच सकते हैं। नए साल यानी 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है और इसके लिए आप यदि अयोध्या जाना चाहते हैं तो रेलवे इन ट्रेनों को चला रहा है। इन ट्रेनों की मदद से आप अयोध्या के पास तक पहुंच सकते हैं और वहां से सड़क मार्ग के जरिए दूस या फिर दूसरी ट्रेन लेकर भी जा सकते हैं। 70 सालों की कानूनी लड़ाई और 500 सालों के लंबे इंतजार के बाद आखिरकार अयोध्या में भगवान राम विराजमान हो रहे हैं। भव्य राम मंदिर में 22 जनवरी 2024 को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी और इसमें देश विदेश से लाखों भक्तों के पहुंचने की संभावना है। यदि आप भी अयोध्या में होने वाले भव्य राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में पहुंचने का प्लान बना रहे हैं और वाया रोड जाने के बजाय रेल की मदद से यानी कि रेलवे की मदद से उत्तर प्रदेश जाना चाहते हैं तो इन ट्रेनों की मदद से आप वहां पहुंच सकते हैं, जा सकते हैं। इसके लिए रेलवे की तरफ से अलग-अलग समय में चलने वाली कई ट्रेनें हैं। इनकी सहायता से आप सीधे रामलला के प्राण प्रतिष्ठा में पहुंच सकते हैं। दरअसल 22 जनवरी के दिन होने वाले रामलला की प्राण प्रतिष्ठा में लाखों भक्तों के राम मंदिर पहुंचने की संभावना है। रोड रूट के अलावा कई भक्त ट्रेन की सहायता से भी अयोध्या पहुंच सकते हैं। इसके लिए इंदौर शहर से चलने वाली उन ट्रेनों की बात की जा रही है जो आपको अयोध्या रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए पहुंचाएगी। ट्रेन नंबर एक नौ तीन दो एक इंदौर पटना, ये डायरेक्ट ट्रेन है जो आपको सीधे इंदौर से उत्तर प्रदेश तक ले जाएगी। वीकली चलने वाली ये ट्रेन आपको करीब 18 घंटे में अयोध्या कैंट पहुंचा देगी। शनिवार को दिन के एक बजकर पचपन मिनट पर यह इंदौर से रवाना होती है। अयोध्या में उतरने के बाद आप रोड के जरिए श्री राम मंदिर जा सकते हैं। ट्रेन नंबर एक नौ तीन एक तीन इंदौर पटना एक्सप्रेस, यह इंदौर ये ट्रेन इंदौर शहर से प्रति सोमवार और बुधवार के दिन इंदौर से रवाना होती है। यह ट्रेन दूसरे दिन लखनऊ पहुंचेगी। वहां से कई ट्रेन है जो कि अयोध्या तक आपको पहुंचा देगी। इनमें से Saryu Yamuna express, Rishikesh Howrah express, Ganga Sutlej express एक तीन तीन शून्य आठ ट्रेन जो आपको अयोध्या पहुंचाएगी। लखनऊ से मिलेंगी ये ट्रेनें। सरयू यमुना ट्रेन सुबह छह बजकर बीस मिनट पर लखनऊ से अयोध्या के लिए रवाना होगी। दो घंटे के सफर के बाद आप अयोध्या पहुंच सकते हैं। वहीं दो घंटे के इंतजार के बाद करीब आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर योग नगरी ऋषिकेश हावड़ा स्पेशल ट्रेन करीब तीन घंटे के बाद यानी ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट पर अयोध्या पहुंचाएगी। इसके बाद गंगा सतलज ट्रेन मिलेगी जो सुबह दस बजे लखनऊ से रवाना होगी, जो कि आपको करीब तीन घंटे के बाद एक बजकर सैंतालीस मिनट पर अयोध्या पहुंचाएगी।